नमस्कार मित्रों, मैं प्रशांत सिंह आप सभी का अपने channel P K Singh pharma and spiritual video पर हार्दिक स्वागत करता हूं। आज हम लोग बात करेंगे टैबलेट कंप्लीट इंफॉर्मेशन सीरीज़ के पार्ट सेवन, जो कि granulation से रिलेटेड है और जिसमें मेनली हम लोग बात करेंगे Advance Granulation Techniques के बारे में। इसके पहले के जो पार्ट्स हैं उसमें हम लोगों ने granulation के बारे में, उस पार्ट वन में हम लोगों ने टैबलेट के बारे में, पार्ट टू में granulation, पार्ट थ्री में direct compression granulation, part four में ड्राई granulation, पार्ट सिक्स में wet granulation मेथड्स के बारे में हम लोगों ने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है। तो आज हम लोग बात करेंगे granulation में एडवांस टेक्निक्स, जो कि एडवांस टेक्निक आए हैं। वीडियो चालू करने से पहले आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Granulation granulation क्यों करते हैं? क्योंकि हम लोग क्या है कि डायरेक्ट पाउडर से ग्रेनुल्स नहीं बना, डायरेक्ट पाउडर से टैबलेटिंग नहीं कर सकते, क्योंकि उसमें बहुत सारे हमको प्रॉब्लम्स आते हैं, इसीलिए उनको अवॉइड करने के लिए हम लोग granulation करते हैं। क्यों मतलब हम लोग डायरेक्ट पाउडर से टैबलेटिंग नहीं कर सकते, क्या इश्यूज आते हैं? मेनली दो इश्यूज आते हैं, जो कि फ्लो प्रॉब्लम और कंटेंट यूनिफॉर्मिटी का इशू। ये दो मेन इशू हैं जिनकी वजह से हम लोग डायरेक्ट पाउडर से टैबलेटिंग नहीं कर सकते, मतलब हम लोग उसको कंप्रेस करके डायरेक्ट टैबलेट नहीं बना सकते, इसलिए हम लोग granulation प्रोसेस यूज़ करते हैं। अभी granulation है क्या? granulation एक प्रोसेस है, इनलार्जमेंट की प्रोसेस है, जिसमें छोटे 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 पार्टिकल एक दूसरे से अधेयर होते हैं बाय फार्मिंग लिक्विड बॉन्ड और एक बड़ा स्ट्रक्चर बनाते हैं जिसको कि हम लोग ग्रेनुल्स कहते हैं और प्रोसेस के granulation कहते हैं। अब granulation को हम लोग साइज इनलार्जमेंट की प्रोसेस भी बोल सकते हैं, जिसमें छोटे पार्टिकल एक दूसरे से अधेयर होकर फिजिकली स्ट्रांगर और लार्जर एग्लोमेरेट बनाते हैं, जिसको कि हम लोग ग्रेनुल्स कहते हैं। ये फिगर के माध्यम से आप लोग देख सकते हैं। ये स्प्रेइंग के बाद पाउडर स्प्रेइंग हुआ और पाउडर पे ड्रॉपलेट इकट्ठा हुआ, ये हमारा जो बॉन्ड्स बना है और एक दूसरे से पार्टिकल अटैच हुए और एक एग्लोमेरेट हुआ। ये प्रोसेस कंटिन्यू चलती है और हमको granulation ग्रेनुलेशन मिल जाता है, फॉर्म हो जाता है। अब Advance Granulation टेक्निक में सबसे पहले हम लोग बात करेंगे स्टीम granulation की। अब स्टीम granulation में क्या होता है, ये न्यू granulation टेक्निक है जिसमें वाटर स्टीम यूज़ होती है। बाइंड बाइंडर के रूप में वाटर स्टीम को यूज़ करते हैं इंस्टेड ऑफ ट्रेडिशनल। इसमें ट्रेडिशनल वाटर हम लोग यूज़ नहीं करते हैं, वाटर की जगह पे हम लोग क्या करते हैं, वाटर स्टीम यूज़ करते हैं। अब स्टीम क्यों यूज़ करते हैं, स्टीम का बेनिफिट क्या है? स्टीम क्या करती है, इसका जो diffusion रेट होता है वो हायर होता है, ठीक है। इसका जो diffusion होता है पाउडर में वो हायर हो, बहुत ज़्यादा होता है। तो कंडेंसेशन के बाद आफ्टर कंडेंसेशन अब स्टीम का जो कंडेंसेशन हो जाता है तो क्या होता है, वाटर जो होता है वो एक हॉट थिन फिल्म फॉर्म करता है। मतलब जब ये हमारा जो स्टीम होता है ये कंडेंसेट हो जाती है, कंडेंसेट होने के बाद क्या होती है, ये हॉट थिन फिल्म फॉर्म करती है पाउडर पार्टिकल्स पे एक थिन मतलब हॉट थिन फिल्म फॉर्म करती है, ठीक है। अब ये जो थिन फिल्म जो हमारी फॉर्म होती है ये इजीली इवेपोरेट हो जाती है। अब स्टीम क्या होती है, स्टीम जो होती है वो यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट होती है और डिफ्यूज़ होती है इन पाउडर पार्टिकल्स। पाउडर पार्टिकल्स में जो स्टीम होती है ना यूनिफॉर्म डिफ्यूज़ होती है और डिस्ट्रीब्यूट हो जाती है। और ये क्या करती है, जो इससे ग्रेनुल्स बनते हैं वो स्फेरिकल ग्रेनुल्स बनते हैं और इनका जो सरफेस एरिया होता है वो ज़्यादा होता है, ठीक है। और इनका जो प्रोसेसिंग टाइम है वो कम होता है। अगर इनको हम लोग एक सिमेट्रिक डायग्राम के थ्रू अगर हम लोग इसमें समझ समझेंगे, ये हमारा जो भी हमारा ड्राई पाउडर मिक्स होगा, ठीक है, इसको हम लोगों ने ड्राई मिक्स किया। ड्राई मिक्स करने के बाद इस स्टेप में अब हम लोग जो ग्रेनुलेटिंग फ्लूइड हम लोग वाटर यूज़ करते हैं ना, वाटर की जगह हम लोग स्टीम यूज़ करेंगे। तो जो स्टीम यूज़ करेंगे, स्टीम यूज़ करने के बाद हमारा जो जब हम लोग स्टीम यूज़ करेंगे तो स्टीम क्या करेगी, इसका जो diffusion और डिस्ट्रीब्यूशन रेट है वो ज़्यादा होता है कंपेयर टू ट्रेडिशनल वाटर। अब ये जो स्टीम है, स्टीम को अगर हम लोग यूज़ करेंगे तो ये कंडेंसेट होगी। कंडेंसेट होने के बाद क्या करेगी, ये पार्टिकल्स पर थिन फिल्म फॉर्म करती है, ठीक है। और ये जो थिन फिल्म होती है नॉर्मली इजीली एलिमिनेट और इवेपोरेट हो जाती है। अब इसके थ्रू जो ग्रेनुल्स बनेंगे, ग्रेनुल्स का जो सरफेस एरिया होगा वो लार्ज सरफेस एरिया होगा। सरफेस एरिया लार्ज होगा तो क्या होगा ये, और इसका जो साइज होगा स्फेरिकल होगा, उसका जो सरफेस एरिया होगा वो लार्ज होगा और ये प्रोसेसिंग टाइम जो होता है वो इसका कम होता है और इसका जो डिसोल्यूशन रेट होता है वो जाता है क्योंकि इनका जो सरफेस एरिया है वो ज़्यादा होता है। इसके बाद हम लोग इसको ग्रेनुल्स हमको मिलेगा वो ड्राइंग करेंगे। ड्राइंग करने के बाद हम लोग इसको साइजिंग करके साइजिंग करके बाद में इसको लुब्रिकेट करेंगे। तो ये हमारा स्टीम granulation मेथड है। इसमें अगर हम देखा जाए तो इसमें वाटर की जगह हम लोग स्टीम यूज़ करते हैं क्योंकि उसका diffusion रेट जो होता है वो ज़्यादा होता है। दूसरा जो मेथड है वो moisture activated dry granulation method है, जिसको हम लोग M A D G method भी बोलते हैं। ये दो स्टेप में होता है। पहला क्या होता है, वेट पाउडर का जो होता है वेट एग्लोमरेशन होता है और दूसरे बात क्या होता है उसमें जो मॉइस्चर का एब्जॉर्प्शन होता है। ये दो स्टेप्स हैं। पाउडर का वेट एग्लोमरेट बनेगा, उसके बाद उसको मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करेंगे। एग्लोमरेशन कैसे होता है, इसमें हम लोग क्या करते हैं, small quantity of water use करते हैं, ठीक है।
बट जो क्वांटिटी होती है वो नॉर्मल मेथड से जो होती है वो बहुत कम होती है, लगभग पाँच परसेंट नॉर्मल कन्वेंशनल मेथड से पाँच परसेंट कम वाटर हम लोग यूज़ करते हैं। इसमें वाटर की जो क्वांटिटी होती है वो कम यूज़ होती है। तो हमारा जो पाउडर बेड होगा उसमें हम लोग small quantity of water add करेंगे, ठीक है, और अदर एक्सिपिएंट्स ऐड करेंगे और बाद में इसको हम लोग वेट एग्लोमरेशन करेंगे। अब एक बार जब हमारा एग्लोमरेशन अचीव हो जाता है तो हम लोग क्या करते हैं, इसमें मॉइस्चर एब्जॉर्बिंग मटेरियल, ऐसे मटेरियल ऐड करते हैं जो कि मॉइस्चर एब्जॉर्बिंग, मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करते हैं। जैसे माइक्रोक्रिस्टलाइन सेलुलोज हो गया, सिलिकॉन डाइऑक्साइड हो गया, इसको हम लोग ऐड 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 करते हैं। तो ये क्या करेंगे, ये क्या करेंगे, जो मॉइस्चर होगा ना उसको एब्जॉर्ब कर लेंगे, ठीक है, और हमारा हमारा जो ग्रेन्यूल्स होगा वो ड्राई मिक्सचर ग्रेन्यूल्स हमको अचीव हो जाएगा। अब इसमें क्या होगा, जो लम्स बनेगा ना वो बड़े बड़े लम्स बनेंगे। क्यों? क्योंकि अमाउंट ऑफ वाटर जो हम लोग कम यूज़ कर रहे हैं compare to visual usual wet granulation में इनका, बट लेकिन इनका जो पार्टिकल साइज होगा वो बड़ा होगा और इनकी फ्लोर कंप्रेसिबिलिटी भी अच्छी होगी। अगर इस फ्लो डायग्राम के थ्रू हम लोग इसको, ये हमारा पाउडर बेड होगा, एक्सिपिएंट जो भी है इसको हम लोग ग्रेनुलेटर में डाल के इसको मिक्स करेंगे। मिक्सिंग करने के बाद यहाँ पे यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, जब हम लोग वाटर यूज़ करेंगे ना तो वाटर की क्वांटिटी बहुत कम यूज़ करेंगे। एज ए ग्रेनुलेटिंग फ्लूइड जो होता है वाटर की क्वांटिटी कंपेयर जो नॉर्मल मेथड होता है उससे पाँच परसेंट कम यूज़ करेंगे, बहुत कम यूज़ करते हैं, ठीक है। अब इसके बाद इसको हम लोग मिक्सिंग करेंगे। इसके बाद हम लोग इसमें मॉइस्चर एब्जॉर्बेंट्स जो कि कोलाइडल सिलिकॉन डाइऑक्साइड या माइक्रोक्रिस्टलाइन सेलुलोज हम लोग इसको ऐड करेंगे। ऐड करने के बाद ये क्या करेगा, ये जो हमारा मॉइस्चर एब्जॉर्बिंग सब्सटेंस है ये क्या करेगा, मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करेगा, एब्जॉर्ब करेगा, एब्जॉर्ब, ठीक है, और हमको एक ड्राई ग्रेनुल्स का मिक्सचर देगा। बाद में इसको हम लोग जो भी हमारा साइजिंग मिलिंग, उसके बाद फिर इसको लुब्रिकेशन लुब्रिकेट करके हम लोग फर्दर प्रोसीड करेंगे। अगला हमारा जो बाइंडर होता है उसको हम लोग फोम के फॉर्म में, ठीक है, ऐड करते हैं इंस्टेड ऑफ स्प्रेइंग या पोरिंग लिक्विड मेथड। नॉर्मल में हम लोग इसको स्प्रे या फिर उसमें वाटर को ऐड करते हैं, बट इसमें हम लोग उसको फोम के फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं। अब फोम को बनाते कैसे हैं, क्योंकि एक इसमें क्या होता है, बाइंडर सोल्यूशन का जो टैंक होता है ना उसमें एक फोम जनरेटर लगा रहता है, इंस्टॉल होता है, ठीक है। अब ये क्या करता है, जो हमारा ये फोम जनरेटर होता है ये बाइंडर को जो है वो इंट्रोड्यूस करता है, फोम फोम में कन्वर्ट कर देता है। अब ये क्या करता है, ये ये जो प्रोसेस होता है, जब अगर हम इसको बाइंडर सोल्यूशन को फोम फॉर्म में अप्लाई करते हैं तो ये एलिमिनेट करता है problem of inconsistent and unpredictable binder distribution that can affect the tablet hardness and release. ये क्या करता है, अगर हम इसको फोम फॉर्म में इसको अप्लाई करेंगे तो इनकंसिस्टेंट और अनप्रेडिक्टेबल बाइंडर डिस्ट्रीब्यूशन को ये रिमूव कर देता है, जो कि हमारे टेबलेट हार्डनेस और ड्रग रिलीज पे इम्पैक्ट करता है। अब ये मेथड जो होता है वो नॉर्मली यूज़ होता है पोटेंट या ऐसी ड्रग्स जो बहुत कम कंसंट्रेशन में यूज़ होती हैं, ठीक है। अब useful for the high potent और low dose drug formulation due to its ability to distribute the drug evenly. अगर उसको हम फोम फॉर्म में अप्लाई करेंगे तो उसका जो डिस्ट्रीब्यूशन होगा वो इवन डिस्ट्रीब्यूशन होगा, यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन होगा। इसीलिए ऐसी ड्रग जो कि बहुत पोटेंट है, बहुत कम क्वांटिटी में यूज़ होती है, उनके लिए हम लोग foam granulation advance technique use करते हैं। अब फिगर के थ्रू अगर देखा जाएगा स्कीमेटिक डायग्राम, हमारा जो भी पाउडर मिक्स रहेगा उसको हम लोग यहाँ पे ग्रेनुलेटर में डालेंगे, उसको मिक्स करेंगे। मिक्सिंग करने के बाद इस एंड पे ये हमारा बाइंडर सोल्यूशन है, बाइंडर सोल्यूशन का टैंक है। यहाँ पे हमारा एक फोम जनरेटर है। अभी फोम जनरेटर क्या करेगा, बाइंडर सोल्यूशन को फोम के फॉर्म में कन्वर्ट करके यहाँ पे अप्लाई करेगा। अप्लाई करने के बाद जो भी हमारा होगा वो कर वेट मास हमारा जो प्रोड्यूस होगा, बाद में वो चॉपर के थ्रू हमारा ग्रेनुल्स फॉर्म में कन्वर्ट होगा, बाद में उसको ड्राइंग करेंगे, ठीक है। ये हमारा ड्राई ग्रेनुलर मास, बाद में इसको साइज साइजिंग और मिलिंग करके लुब्रिकेशन करके हम लोग नेक्स्ट स्टेज में प्रोसीड करेंगे। तो मेनली ये जो हमारा फोम जनरेटर होता है ये हमारा हाई पोटेंट या फिर लो डोज ड्रग्स होती हैं उसमें यूज़ होती है, क्योंकि इसमें क्या होता है इसका डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो अच्छा रहता है। अब अगला जो मेथड है उसको फ्रीज granulation मेथड कहते हैं, फ्रीज granulation मेथड कहते हैं। नाइट्रोजन, इसमें हम लोग पाउडर सस्पेंशन को स्प्रे करते हैं लिक्विड नाइट्रोजन में, तो जब जो भी ड्रॉप्स हमारी आती हैं वो इमीडिएटली जो होती है वो फ्रोजन हो जाती हैं इनटू ग्रेनुल्स। ग्रेनुल्स में जो ड्रॉप्स जो होता है इंस्टेंटली जो होती है वो फ्रोज फ्रोजन हो जाती हैं इनटू ग्रेनुल्स फॉर्म में। एंड इसके बाद जो हम फ्रीज ड्राइंग सब्सिक्वेंट जो freeze drying freeze drying process होती है तो जो ग्रेनुल्स होता है वो सब्लिमेशन प्रोसेस के थ्रू ड्राई होता है और इसमें कोई सेग्रीगेशन इफेक्ट नहीं होता है। इसमें हमारा फ्रीज ड्राइंग अगर granulation फ्रीज फ्रीज granulation अगर हम लोग देखें तो इसमें हम लोग पाउडर सस्पेंशन जो होता है ना उसको हम लोग नाइट्रोजन में स्प्रे करते हैं। तो जैसे ही स्प्रे करते हैं तो जो भी हमारी ड्रॉप्स होंगी ना वो इमीडिएटली जो होती है वो आइस वो जो फ्रोज हो जाती हैं, फ्रोज मतलब फ्रोज हो जाएंगी ग्रेनुल्स फॉर्म में। और उसके बाद इसको फ्रीज ड्राइंग प्रोसेस के थ्रू जो हमारा ये फ्रोजन ग्रेनुल्स हैं वो हमारा ड्राई होता है, ठीक है, जो कि सब्लिमेशन ऑफ आइस बोल सकते हैं। बट ये क्या करता है, सेग्रीगेशन पे कोई इफेक्ट नहीं डालती।
और इसका स्ट्रक्चर जो होता है और होमोजेनिटी पार्टिकल जो होती है ना, in the slurry or suspension are retained in the granules. जो होमोजेनिटी स्ट्रक्चर और जो होमोजेनिटी होती है ना वो पार्टिकल की रिटेन होती है इस प्रोसेस में। ये एक इसका स्कीमेटिक डायग्राम है, ठीक है। अगर इसके थ्रू हम इसको थोड़ा सा समझने का प्रयास करेंगे। अभी हमारा जो सोल्यूशन इस पाउडर सस्पेंसर और ये सोल्यूशन है, इसको हम लोग क्या करेंगे, ये एटोमाइज़र रहेगा, ठीक है। इसको हम लोग स्प्रे करेंगे लिक्विड नाइट्रोजन में। ये हमारा ये लिक्विड नाइट्रोजन है, इसमें हम लोग इसको स्प्रे करेंगे। तो जैसे ही इसको हम लोग स्प्रे करेंगे ना, तो ये हमारा जो ड्रॉप्स हो गए ना वो फ्रोजन हो जाएंगी, ठीक है। ग्रेनुल्स के रूप में ये फ्रोज हो जाएंगी। ये हमारा फ्रोजन ग्रेनुल्स हो गया, ठीक है। अब ये जो फ्रोजन ग्रेनुल्स हैं ये हमारा ड्राई होगा बाई फ्रीज ड्राइंग प्रोसेस, जिसमें सब्लिमेशन के थ्रू होता है। इसमें डायरेक्ट वो लोग डायरेक्ट प्रोसेस होता है, इसमें वो ड्राइंग हो जाएगी, ठीक है। अब ये ड्राई होने के बाद हम लोग इस ड्राई ग्रेनुल्स को यहाँ पे इसको कलेक्ट करेंगे, ठीक है। ये हमारा जो प्रोसेस है ये हमारा फ्रीज granulation प्रोसेस होगा। एग्लोमरेट जो फॉर्म हुआ है, melt granulation जो टेक्निक होती है ना, इसमें हम लोग मेल्टेबल बाइंडर्स यूज़ करते हैं। मेल्टेबल बाइंडर्स जो होते हैं ये लो टेम्परेचर पे क्या होते हैं, ये मेल्ट हो जाते हैं और ये पाउडर एग्लोमरेट फॉर्म करते हैं। इसके बाद जो हमारा एग्लोमरेट फॉर्म हुआ उसका कूलिंग और सब्सिक्वेंट सॉलिडिफिकेशन के प्रोसेस के थ्रू हमारा जो granulation प्रोसेस होता है वो कंप्लीट होता है। और ये जो melt process granulation melt granulation process है, ये इसमें ये इंक्लूड होता है, इसमें heating mixture of drug, binder and other excipients to a temperature within or above the melting range of binder. मतलब इसमें जो हीटिंग होती है वो मेल्टिंग रेंज ऑफ बाइंडर पे होती है। एक सिमेटिक डायग्राम है, इसके थ्रू हम लोग एक आइडिया लगा सकते हैं कि भाई melt granulation होता क्या है। अगर इससे हम लोग देखेंगे तो ये हमारा एक्सिपिएंट्स और मेल्टेबल बाइंडर एक साथ है, इसको हम लोग ग्रेनुलेटर में डालते हैं। इसके बाद इसका मिक्सिंग होता है, मिक्सिंग होने के बाद ये मेल्ट होगा, मेल्ट हो गया एग्लोमरेट बनाएगा, एग्लोमरेट होने के बाद इसका हम, ठीक है, एग्लोमरेट बनेगा, एग्लोमरेट होने के बाद इसका हम लोग सब्सिक्वेंट कूलिंग करेंगे, कूलिंग करेंगे उसके बाद ये कूलिंग होने के बाद ये ड्राई मास होगा, बाद में इसका साइजिंग करके हम लोग ये हमारा granulation प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है।
अब reverse wet granulation एक टेक्निक होती है। तो ये wet granulation जो टेक्निक होती है ये इन्वॉल्व होती है immersion of the dry powder formulation into the binder liquid followed by controlled breakage to form granules. अब इसमें बाइंडर सोल्यूशन जो इनिशियली प्रिपेयर करते हैं और ड्राई पाउडर एक्सिपिएंट जो होता है इसको हम लोग बाइंडर सोल्यूशन में ऐड करते हैं under the mixing in the granulator. Alternate क्या कर सकते हैं, जो ड्रग होता है drug was mixed with solution of hydrophilic polymer और binder to form a drug polymer binder slurry as granulating fluid. अब ग्रेनुल्स जो फॉर्म होता है वो फॉर्म होता है by immersing a mixture of other dry excipients into the drug polymer binder slurry suitable for poorly water soluble drug. अब ये डायग्राम के थ्रू अगर हम इसको समझ समझना चाहें तो ये यहाँ पे हमारा क्या आएगा, बाइंडर प्लस वाटर और सॉल्वेंट सोल्यूशन ग्रेनुलेटिंग फ्लूइड। ये यहाँ पे हमने उस ग्रेनुलेटर में डाला, इसका मिक्सिंग हुआ। यहाँ आने के बाद ड्राई पाउडर एक्सिपिएंट्स इसको हमने ग्रेनुलेटिंग फ्लूइड में ऐड किया, यहाँ पे मिक्सिंग हुआ। बाद में फिर इसका ड्राइंग होगा, ड्राई ग्रेनुलेट granulation मास होगा, बाद में साइजिंग होगा और ये हमारा granulation प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। इस वीडियो में हम लोगों ने बात किया wet granulation, mainly advance granulation technique क्या क्या होती है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग बात करेंगे जो कि tablet complete information part eight है, उसमें हम लोग बात करेंगे compression, specially introduction, principle, compression stage, compression cycle, critical parameter of compression और टाइप्स ऑफ कंप्रेशन मशीन, जिसका कि वीडियो बहुत जल्दी चैनल पर अपडेट होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो कृपया वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you very much.